Hi everyone, so IPU LEET 2023 में हम मैकेनिक्स स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। Chapter 1 से लेकर के एंड तक के सारे चैप्टर्स देखेंगे। पहले थ्योरी पोर्शन कवर करेंगे, फिर जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स है उसको कवर अप करेंगे, ठीक है। So chapter number 1 introduction to mechanics है, जिसके अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसे मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये चैप्टर इतना ज़्यादा खास नहीं है कि हमें इसमें कुछ जानने को मिलेगा, बट फिर भी जो भी कुछ की पॉइंट्स हैं उसे हमें पता होना चाहिए, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम है कि हमें ये पता करना है कि यार रिजिड बॉडी क्या होता है, ठीक है। तो रिजिड बॉडी वो बॉडी होता है जो डिफॉर्मेबल नहीं हो सकता, ठीक है, नॉट डिफॉर्मेबल, नॉट डिफॉर्मेबल मतलब यार एक ऐसा बॉडी जिसके ऊपर अगर मैं कोई फोर्स लगाऊं, लेट सपोज कि मेरे पास ये एक बॉडी है जिसके ऊपर मैं सम 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूँ, तो ये एक तरह का रिजिड बॉडी है, यानी इसके ऊपर अगर मैं फोर्स लगाऊंगा तो ये अपना शेप या साइज चेंज नहीं करने वाला। तो हम बोलेंगे कि यार ये एक क्या है, रिजिड बॉडी है। तो रिजिड बॉडी जो होता है, ठीक है, उसका शेप या उसका जो साइज है, ठीक है, वो कभी बदलेगा नहीं अगर हम उसके ऊपर कोई फोर्स इंप्लीमेंट करेंगे तो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है आपका मास। मास क्या होता है? तो मास होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर मौजूद क्वांटिटी ऑफ मैटर। तो मास क्या है? क्वांटिटी ऑफ मैटर, ठीक है। अगर स्पेलिंग में कभी कुछ मिस्टेक हो जाए तो उसको इग्नोर कर देना। तो मास क्या है? क्वांटिटी ऑफ मैटर। इसको अगर आपको नोट्स बनाने हो तो इस तरीके से आप नोट्स बना सकते हो अपने कॉपी में भी, ठीक है। बाकी तो मैंने प्रोवाइड कर ही दिया आपको। फिर भी मास क्या है? क्वांटिटी ऑफ मैटर। यानी लेट सपोज कि यार ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये कुछ मैटर्स हैं, यानी वो मैटर से मिलकर बना है ना, ठीक है। अब वो कैसा भी मैटर हो सकता है, ठीक है, उससे हमें डिस्कस नहीं करना। मैं कह रहा हूं कि वो मैटर से मिलकर बना है, उसके अंदर कुछ मैटर है, तो उस मैटर की जो क्वांटिटी है उसको हम मास कह देते हैं, ठीक है। अब मास का जो एसआई यूनिट होता है वो सबको पता है कि यार हम इसको केजी में नापते हैं, तो इसका जो एसआई यूनिट है वो है हमारा केजी, यानी सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट क्या है हमारा केजी। मास के बाद अब अगला जो हम काम करते हैं वो है वेट। वेट क्या होता है? तो देखो वेट जो होता है वो होता है हमारा, ग्रीन पेन ले लेता हूँ या ब्लैक ही रहने देते हैं, ठीक है। जो वेट होता है ना वो होता है हमारा फोर्स, इसको मैं और कुछ नहीं कहूंगा। ये क्या है? फोर्स। अब ये फोर्स क्या है, वेट फोर्स कैसे बन गया? तो देखो फोर्स क्या होता है according to Newton second law of motion. अगर आपको नहीं पता तो एक सिंपल सा फॉर्मूला जो हम बचपन से अभी तक पढ़ते हुए आ रहे हैं, force is equals to mass into acceleration, ये पढ़ते हैं। तो ये जो वेट होता है ना, ये वेट समथिंग फोर्स ही है। कैसे? तो मैं कहता हूं वेट इज इक्वल्स टू जो मास है, ये जो मास हमने ऊपर पढ़ा है, ये mass into acceleration due to gravity, acceleration due to gravity. ये वेट का फॉर्मूला होता है कि वेट कैसे निकालना है यार, कोई भी मास है उसको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से मल्टीप्लाई कर दो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, यानी मास को या तो मैं 9.8 से मल्टीप्लाई कर दूं या तो 10 से मल्टीप्लाई कर दूं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। अगर आपको 9.8 लेना है तो आप उसके अकॉर्डिंग देखिए कि 9.8 से आंसर आ रहा है नहीं आ रहा है, या 10 लेना है तो 10 से देखिए कि आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा। तो ये एम ए जो है, weight is equals to M A जो ये हमारा फॉर्मूला बनता है वो यही है, weight is equals to mass into acceleration. यानी ये एक्सेलरेशन से जब मैं मास को मल्टीप्लाई करूंगा तो बॉडी के अंदर कुछ गति आ जाएगी, वो मूव करने लगेगा, तो मैं बोलूंगा यार वेट आ गया। अब ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, ये वेट एक्चुअली में क्या होता है, जब सेंटर होता है ना, अर्थ का सेंटर, जब वो किसी भी ऑब्जेक्ट को या कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके पास मास है, जब वो उसको खींच रहा होता है, ठीक है, तो वो जो एक्सेलरेशन लग रहा है ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, तो वो वेट कहलाने लग जाता है। सिंपल सा लॉजिक, ठीक है। तो वेट क्या है, एक तरह का फोर्स है। अब ये फोर्स कैसे बना, इसको यहां से लॉजिकली देख लो कि weight is equals to mass into acceleration due to gravity, which is weight is equals to mass into acceleration. और हम अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जो जी की वैल्यू है, आप ए लिख सकते हो, ए लिख लो, ठीक है। वैसे ये जो होता है वो स्मॉल जी होता है जिसकी वैल्यू होती है 9.8 या 10, ठीक है। मैं बुक वगैरह में जनरली आपको ए लिखा हुआ मिलेगा, तो आप सपोज कर सकते हो कि यहाँ ए जो है, यहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात की गई है, ठीक है। तो और कुछ खास अंतर नहीं है। अब बात करते हैं, चूंकि वेट एक फोर्स है तो फोर्स की अलग क्वांटिटी होती है, ठीक है। अब ये एक अलग क्वांटिटी है तो यार इसका यूनिट भी अलग होगा, तो इसका जो एसआई यूनिट है, ठीक है, सॉरी, इसका जो एसआई यूनिट है वो फोर्स का एसआई यूनिट कहलाने लगेगा, यानी इसका जो एसआई यूनिट है वो क्या हो जाएगा, न्यूटन, ठीक है। इसका एसआई यूनिट क्या है, न्यूटन। ओके, सो हाँ, इसके अलावा और जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूँ वो तो आपको लिखना ही है। जो मास होता है यार उसका कोई डायरेक्शन तो है नहीं, है ना, उसके पास सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी है, यानी उसके पास सिर्फ और सिर्फ क्या है, क्वांटिटी। तो जो हमारा दो तरह का क्वांटिटी होता है, एक होता है स्केलर और एक होता है वेक्टर, ठीक है। अब स्केलर के पास क्या है कि सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड का क्या सेंस आया, मैग्नीट्यूड का सेंस आया कि यार वो बताएगा कि अब मैंने लिखा टेन न्यूटन या मैंने लिखा टेन के जी। अब देखो फर्क है, टेन न्यूटन का मतलब क्या है, ये जो टेन है ये टेन तो हमें क्वांटिटी बता देता है, और ये जो न्यूटन लगा है ना, ये न्यूटन बताता है कि यार फोर्स जब भी कहीं लगेगा तो वो डायरेक्शन को सिग्निफाई करेगा। तो जब डायरेक्शन की बात करते हो तो एक क्वांटिटी और आ जाती है डायरेक्शन, तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन, तो जब मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों मिल जाते हैं तो वो वेक्टर बन जाता है, और जब सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है तो वो स्केलर बनता है। तो देखो टेन न्यूटन है तो टेन मैग्नीट्यूड हो गया, और न्यूटन है मतलब फोर्स की बात की जा रही है ना, उसके पास कोई डायरेक्शन है। या मैं ऐसे सपोज लिख देता हूं टेन न्यूटन अपवर्ड या टेन न्यूटन डाउनवर्ड, या टेन न्यूटन हमने किधर लगाया लेफ्ट साइड में, या हमने टेन न्यूटन किधर लगाया राइट साइड में, ऐसा समथिंग। तो अगर आपके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन है तो आप बोलोगे कि यार ये वेक्टर क्वांटिटी है, और अगर आप बोलोगे कि यार सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है तो वो एक स्केलर क्वांटिटी हो गया। मैं दुकान वाले को जाके ये तो नहीं बोलूंगा ना अंकल तीन किलो चीनी दे दो नॉर्थ डायरेक्शन में, ये तो सेंस बिल्कुल अलग हो जाएगा। मैं सिर्फ और सिर्फ ये कह सकता हूँ कि अंकल दस किलो चीनी दे दो, है ना। तो उसके पास सिर्फ और सिर्फ दस किलो बचा, विच इज व्हाट मैग्नीट्यूड, तो वो एक स्केलर क्वांटिटी बन गई। अब देखो अगर मैं डायरेक्शन डाल दूंगा, कैसे डायरेक्शन डाल सकता हूं कि मैं बोलूं यार मैं किसी को धक्का दे रहा हूं नॉर्थ डायरेक्शन में, तो मैंने बोला धक्का दे रहा हूं तो धक्का देने की कोई फोर्स होगी। अब दस न्यूटन का फोर्स दूंगा मैं उसको, अब मैं बोलूंगा कि मैं उसको धक्का दे रहा हूं नॉर्थ डायरेक्शन में, तो डायरेक्शन भी दे दिया। तो इस तरीके से हम सिग्निफाई कर सकते हैं कि स्केलर क्वांटिटी क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी क्या होता है। तो मास को अगर आप देखो तो मास को हम सिर्फ और सिर्फ बोलते हैं क्वांटिटी है, डायरेक्शन तो है नहीं उसके पास, तो वो स्केलर हो गया। और जो वेट है वो न्यूटन है, यानी हमको बताना पड़ेगा यार किधर लग रहा है, ऊपर लग रहा है, नीचे लग रहा है, दाएं लग रहा है, बाएं लग रहा है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट कहाँ लग रहा है बताना पड़ेगा। तो ये क्या है, ये वेक्टर है, ठीक है। तो आपके पास एक पूरा लिस्ट होना चाहिए, क्योंकि मैंने नोट्स में लिख रखा है कि कौन कौन सी सारी क्वांटिटीज स्केलर होती है, कौन कौन सी सारी क्वांटिटीज वेक्टर होती है। तो अगर आपने मेरा WhatsApp group ज्वाइन किया होगा तो मैकेनिक्स का मैंने अपना सारा नोट्स दे दिया है, ठीक है। तो उसमें मैंने ना अपना जो पर्सनल नोट्स है उसमें मैंने एक लिस्ट बना रखी है कि ये ये क्वांटिटी स्केलर है, ये क्वांटिटी वेक्टर है, ठीक है। अब स्केलर वेक्टर हो गया, इसके अलावा एक और क्वांटिटी होती है टेंसर क्वांटिटी, ठीक है। तो उसके बारे में हमें डिस्कस नहीं करना है, वो जब हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया वगैरह पढ़ेंगे तब आएगा, ठीक है। तो अभी के लिए वो लिस्ट एक बार देख लेना, उसको याद कर लेना कौन कौन सी क्वांटिटी स्केलर है, कौन कौन सी क्वांटिटी वेक्टर है, रट लेना उसको, ठीक है, वो भी आता है। अब चलो आगे बात करते हैं। नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, यहाँ पे बोला गया उन्होंने टाइप ऑफ यूनिट। तो अगला टॉपिक है टाइप ऑफ यूनिट। अब देखो टाइप ऑफ यूनिट पे जो मैं बोलने वाला हूं वो ध्यान से सुनना। वैसे तो हमारे पास उतना डीप में पढ़ने की जरूरत है नहीं। इन्होंने बोला यार दो तरह के यूनिट्स होते हैं, एक होते हैं फंडामेंटल और एक होते हैं डिराइव्ड। देखो इनके नाम से क्या क्या चीजें। फंडामेंटल यूनिट के तौर पे अगर मैं आपसे कहूं कि यार एक होता है मास, ठीक है, एक होता है लेंथ, टाइम। तो देखो मास है, लेंथ है, टाइम है। अब ये जो हमारे पास फंडामेंटल यूनिट है, इन यूनिट की मदद से जब हम कोई क्वांटिटी और बनाते हैं, उसको ड्राइव करते हैं, तो हम बोलेंगे कि यार वो एक ड्राइव क्वांटिटी है। लेट सपोज मैंने बोला वेलोसिटी, तो वेलोसिटी क्या हो जाता है? वेलोसिटी हो जाता है मा सॉरी वेलोसिटी क्या हो जाता है अपना डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। तो ध्यान से अगर आप देखो तो डिस्प्लेसमेंट और टाइम क्या है, फंडामेंटल। अब जब मैं इन फंडामेंटल क्वांटिटी का यूज करके, ठीक है, यानी इन फंडामेंटल यूनिट्स का इस्तेमाल करके, बात तो एक ही है, इनका इस्तेमाल करके जब मैं वेलोसिटी ड्राइव कर रहा हूं, ठीक है, मैं बोल रहा हूं यार ये मीटर पर सेकेंड हो गया, तो इसका मतलब वेलोसिटी एक ड्राइव्ड यूनिट हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहां से आपको ये चीज पता चल गई। अब मैं आपको बताता हूं एक इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे यहां से सीखनी है, वो क्या सीखनी है। देखो, जब हम ड्राइव करते हैं यूनिट फंडामेंटल यूनिट से, तो हम तीन चीजों पे बात करते हैं, मास यानी एम, लेंथ मतलब एल और टाइम मतलब टी, ठीक है, एम एल टी। अब देखो, जब मैंने वेलोसिटी की बात करी तो उसके पास डिस्प्लेसमेंट है, उसके पास टाइम है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है एक्चुअली में, लेंथ होता है और टाइम है हमारे पास। तो देखो उसके पास बना क्या, एल अपॉन में टी, तो टी ऊपर चला गया तो क्या बन गया, एल टी माइनस। तो यूनिट में वेलोसिटी दिया रहेगा, चार ऑप्शन होंगे, आपको लिखे लिखा रहेगा वेलोसिटी की इनमें से कौन सी ड्राइव यूनिट सही है, option A, option B, option C, option D आ सकता है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आपको एक ऑप्शन मिला रहेगा M L T minus one, एक रहेगा M L one T minus one, ऐसे समथिंग। तो अगर आप ध्यान से देखो तो एम सॉरी एम जीरो कर दो यहाँ पे, M zero L one, L simple, L ऐसे भी लिखा हुआ है तो भी चल जाता है, ठीक है, वन लिखने की जरूरत नहीं है, बट एम जीरो लिखना सिग्निफाई क्योंकि एम है नहीं, बिकॉज वेलोसिटी जब हम ड्राइव कर रहे हैं तो मास तो है नहीं ना उसके पास, उसके पास सिर्फ और सिर्फ क्या है, लेंथ है और टाइम है। तो यहाँ पे एम जीरो सिग्निफाई कर सकता हूँ, एल वन लिख सकता हूँ, वन लिखने की जरूरत नहीं है, बट जीरो और माइनस वन लिखने की जरूरत है, बिकॉज एम जीरो का मतलब है कि उसके पास मास नहीं है। एल वन या एल सिंपल लिखा हुआ है तो उसका मतलब है लेंथ एक ही है, और टाइम वन लिखा मतलब टाइम नीचे, तो टाइम की पावर माइनस वन है, तो वो सिग्निफाई करता है इस चीज को। तो अब बहुत सारे क्वांटिटी में हम बात कर लेते हैं एक एक करके, तो हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो या तो ऑप्शन में M zero L one T minus one लिखा मिलेगा, या सिर्फ एल टी माइनस वन लिखा रहेगा, या L one T minus one लिखा रहेगा, बात तीनों का एक ही है, ठीक है। कहना मैं ये चाहता हूं कि ये तीनों चीजें एक ही है, तो ऑप्शन में आपको ऐसे मिलेंगे। तो आपको क्वांटिटी के जो भी आपको क्वांटिटी मिले, लाइक वेलोसिटी मिले, ठीक है, आपको एक्सेलरेशन मिले, डेंसिटी मिले, कुछ भी मिले, आपको उसका ड्राइव यूनिट निकालना आना चाहिए। अगर आपको रटा हुआ है तो अच्छी बात है, बेशक वो उतना एडवांस आपसे नहीं पूछने वाला, आपसे सिंपल पूछेगा। लेट सपोज कि मैंने बोला एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन के लिए मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा यार एक्सेलरेशन तो होता है rate of change of velocity with respect to time, तो rate of change of velocity मतलब हो गया अपॉन में टाइम। तो वेलोसिटी, अब मैं वेलोसिटी को मेरे को याद नहीं रहेगा तो मैं वेलोसिटी को कैसे कर सकता हूं, वेलोसिटी क्या होता है, तो वो होता है यार हमारा डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम।
तो मैंने लिखा डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम, और नीचे भी टाइम हो गया, ये टाइम इधर जाके मल्टीप्लाई हो गया नीचे, तो ये हो गया टी स्क्वायर। तो डिस्टेंस आ गया ऊपर, डिस्टेंस मतलब लेंथ, और टी की पावर कितनी आ गई, टू है, तो L T minus two, mass इसमें भी नहीं है तो एम जीरो हो गया, तो यूनिट क्या बन गई, M zero L T minus two. तो ये एक्सेलरेशन का ड्राइव कर लिया। और अगर मुझे डायरेक्टली पता होता कि यार वेलोसिटी तो मैंने पढ़ा हुआ है एल टी माइनस वन होता है और नीचे टी एक और बचा हुआ है तो एल टी माइनस वन और ऊपर चला गया तो एल टी माइनस टू, तो ये मेरा बन गया। तो यहाँ एम जीरो लिख दो या एम जीरो मत लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ऑप्शन में है तो ठीक है, नहीं तो हम तो सोच सकते ही है कि एम जीरो यहाँ पे क्यों है या एम नहीं होगा तो क्यों नहीं है, ठीक है, बिकॉज इसमें मास नहीं है। तो M zero L T minus two acceleration का निकल गया। अगर मेरे को कोई बोलता कि डेंसिटी का निकालो, तो डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी होता है मास अपॉन में वॉल्यूम, यही तो होता है। अब देखो मास है तो मास और वॉल्यूम दोनों में अंतर होता है। अब वॉल्यूम क्या होता है, तो आपको सोचना पड़ेगा यार वॉल्यूम क्या है, तो m अपॉन में वॉल्यूम, वॉल्यूम हो जाएगा L की पावर थ्री, है ना, वॉल्यूम क्या हो जाएगा L की पावर थ्री, और मास है, मास मतलब m, तो एम एल थ्री, ठीक है, पावर माइनस में यानी रेसिप्रोकल हो गया, तो एम एल थ्री। थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ एक। तो ये हो गया आपका डेंसिटी। डेंसिटी क्या हो गया, एम एल की पावर माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ पे आप देखो तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, एम एल की power minus three T zero, because T है नहीं ना, टाइम तो है ही नहीं। वेल वॉल्यूम को हमने क्या लिख दिया यार, लेंथ की पावर थ्री है ना। वॉल्यूम क्या है हमारा, वॉल्यूम है हमारा कि अगर हम लेंथ को तीन बार मल्टीप्लाई कर दे, L into L into L, यही तो होता है। भाई यार आपको तो इतनी बेसिक सी बात पता है कि यार अगर मेरे पास एक रेक्टेंगल है, उसकी हमारे पास क्या चीजें दी हुई है, लेंथ है, ब्रेथ है और एक हाइट है, ठीक है। अगर मैं इसको क्यूबॉइड बना दूं तो आपको समझ में आ जाएगा, लेंथ है, ब्रेथ है और हाइट है। अब लेंथ, ब्रेथ और हाइट है, तो अगर मैं L into B into H कर दूं तो वो वॉल्यूम के बराबर होता है। तो मैं मल्टीप्लाई क्या कर रहा हूँ, length into length into length, यानी तीन लेंथ है ना, तो एल कितनी है, थ्री है, तो दैट्स वाई यहाँ पे एल थ्री हो गया, ठीक है। तो अगर कोई कंफ्यूज हो रहा हो तो वो मैंने बता दिया। तो इस तरीके से आप, मतलब मैं ये कहूंगा कि आप, मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, ठीक है, आ, कोशिश करूंगा कि मैं आपको ये चीज प्रोवाइड कर दूं। तो अप्रोक्सीमेट कम से कम थर्टी क्वांटिटी जो है उनका आप ड्राइव कर लेना, ठीक है, फंडामेंटल यूनिट का यूज कर करके, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट होते हैं, तो वो मैं बताने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए ये हमें पढ़ना था और ये हमने पढ़ लिया। ठीक है, और कुछ रह गया है तो मैं वो चेक कर लेता हूँ, ठीक है। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जो आपको पहले से पता होनी चाहिए, वो ये है कि जो आपका इंटेंसिटी, इसको देख लेना, इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, यानी इलेक्ट्रिक करंट को हम एम्पियर में नापते हैं, टेम्परेचर को हम केल्विन में नापते हैं, और जो ल्यूमिनस इंटेंसिटी होता है कैंडिला, ठीक है, लिख देता हूँ, क्योंकि कहीं से कुछ भी आ सकता है ना, तो जो इंपॉर्टेंट है वो हमें पता होना चाहिए, वो तो कहीं से भी बना देगा। तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी की जो हमारे पास यूनिट है वो है कैंडिला, ठीक है, और इसको सी डी, छोटा सी छोटा डी ऐसे लिखते हैं, केल्विन, एम्पियर, सेकंड, ये सब आपको पता ही है, ठीक है। तो जैसे अब मैं बोलूं कि यार ड्राइव्ड करना है, ठीक है, तो मैंने बोला वर्क डन। तो वर्क डन क्या होता है यार, किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर मैं फोर्स लगा रहा हूं और वो कितना डिस्टेंस मूव किया। लेट सपोज कि ये एक डिब्बा है, इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया और ये यहाँ आ गया, तो फोर्स लगाया तो उसने डिस्टेंस मूव किया ना, अगर वो डिस्टेंस मूव किया तो इसका मतलब उसने कुछ काम किया। तो मैंने कितना फोर्स लगाया इनटू में वो कितना डिस्टेंस गया, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पे क्या है, फोर्स। फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। तो मैंने ऐसे तोड़ दिया, देखो mass into acceleration into distance. अब देखो मास है तो एम हो गया, एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन का मैंने क्या देखा था, L T minus two into distance. Distance मतलब क्या है, डिस्टेंस मतलब होता है लेंथ, एक लेंथ और आ गया। तो वर्क डन क्या हो गया, एम एल कितना था, एक एल इधर है, एक एल इधर आ गया, तो एम एल टू टी की पावर माइनस टू। तो ये मेरा वर्क डन का ड्राइव क्वांटिटी बन गया। तो मतलब अगर मेरे पास पेपर में बनाने के लिए आया तो मैं बना भी सकता हूँ, कोई जरूरी नहीं है मेरे को याद रखना, बट तरीका पता होना चाहिए कि कैसे करना है, ठीक है। उस टाइम घबराना नहीं, आराम से रुक के करना है, ठीक। हाँ, एक और पॉइंट जो मुझे बताना है वो ये है कि जो हमारा मास होता है उसको हम केजी में तो नापते ही नापते हैं, इसके अलावा उसकी एक और यूनिट होती है स्लग, ठीक है, याद रखना है और कुछ याद नहीं रखना। स्लग क्या है, कैसे हम एलबीएस में निकाल रहे हैं, ठीक है, सीएमएस यूनिट में निकाल रहे हैं, वो सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। बस मास है उसको केजी में भी नापते हैं और एक यूनिट हमारा स्लग भी होता है, ठीक है, याद रखना। हम्म, तो हमारा जो ये वाला चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर जो है हमारा इंट्रोडक्शन टू मैकेनिक्स, वो हमारा होता है फिनिश। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, क्योंकि इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट चीजें थी वो मैंने बता दी, आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लेना, नोट्स बना लेना प्रॉपर तरीके से। अब हम बात करेंगे next chapter which is our, uh, force chapter, ठीक है। तो चेक कर लेते हैं, आपका नेक्स्ट चैप्टर है, एक सेकेंड, uh, हाँ, लॉ ऑफ फोर्सेस। तो लॉ ऑफ फोर्सेस में मिलते हैं इस वीडियो में, इतना ही। तो Whatsapp group को ज्वाइन कर लेना अगर अभी तक नहीं किया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नथिंग शेयर करना यार वीडियो को।